हेलो एवरीवन, उम्मीद है आप सभी लोग बढ़िया होंगे, मैं भी बहुत बढ़िया। आज के इस वीडियो में हम कंपाउंड इंटरेस्ट चक्रवृद्धि ब्याज के कुछ सवाल करेंगे, जिसमें हमारे group d के प्यारे विद्यार्थियों को ज़रूर फ़ायदा होगा और एग्जाम में एक दो सवाल आ रहे हैं इस टॉपिक से, तो आपको एक दो नंबर की हेल्प हो जाए। मेरा यही इस वीडियो के माध्यम से आपके लिए मैसेज है। तो उम्मीद है आप वीडियो में एंड तक बने रहेंगे, वीडियो पूरा देखेंगे तभी आपको फ़ायदा होगा। और जिन विद्यार्थियों का group d का एग्ज़ाम हो चुका है वो लोग मेरे डिस्क्रिप्शन में जाके group d का मेडिकल कैसा होता है और group d में फिजिकल कैसा होता है और group d में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कैसा होता है, तीनों पर मैंने वीडियो बनाया है, तो आप जाकर देख लीजिएगा। मैंने जुलाई के महीने में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और मेडिकल दिया है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट करें। सबसे पहला सवाल, चक्रवृद्धि ब्याज की दर से कुछ धनराशि दो वर्षों में दो दशमलव दो पाँच गुना हो जाती है, तो ब्याज की वार्षिक दर ज्ञात करो। पच्चीस परसेंट, तीस परसेंट, पैंतालीस परसेंट, पचास परसेंट, ये हमारे ऑप्शन है, है ना। तो दो साल में कोई धनराशि सवा दो गुना हो गई, मतलब अगर आपने बैंक में सौ रुपये जमा किए तो सौ रुपये का दो दशमलव दो पाँच गुना करोगे ना आप, तो ये हो जाएगा दो सौ पच्चीस रुपये, है ना। बैंक में सौ रुपये जमा किए, दो सौ पच्चीस रुपये हो गए, सौ रुपये हो गया आपका मूलधन और दो सौ पच्चीस रुपये हो गया मिश्र धन। प्रिंसिपल सौ रुपये, अमाउंट दो सौ पच्चीस रुपये। अब चूंकि दो साल का टाइम दिया है, इसमें ब्याज की वार्षिक दर आपको निकालनी है, तो आप क्या करिएगा, दो साल का समय है तो उस पर स्क्वायर रूट लगा दो, वर्गमूल लगा दो, अंडर रूट सौ, अंडर रूट दो सौ पच्चीस, तो सौ से बाहर निकलेगा कितना, यहाँ पर जोड़ा बनेगा दस इंटू दस, यहाँ पर जोड़ा बनेगा पंद्रह गुणित पंद्रह, तो यहाँ से बाहर निकला दस और यहाँ से बाहर निकला पंद्रह, तो दस रुपये से पंद्रह रुपये हो गया, तो ब्याज कितना मिला, पाँच रुपये। और पाँच रुपये का जो ब्याज मिला है वो किस पर मिला है, दस पर, इंटू हंड्रेड, तो जीरो से जीरो कट जाएगा, तो रेट परसेंट हमारी कितनी हो जाएगी, पाँच दहम पाँच दहम पचास परसेंट, ठीक है। दस रुपये का सामान अगर पंद्रह का आने लगा, या दस रुपये मूलधन है, पंद्रह रुपये प्रिंसिपल है, तो पाँच का फायदा पाँच बटे दस गुणे सौ, पचास परसेंट आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन भी इसी फॉर्मेट का है, ध्यान से सुनिएगा। कुछ धनराशि चक्रवृद्धि ब्याज की दर से तीन वर्षों में स्वयं की आठ गुना हो जाती है। अगर बैंक में आपने एक रुपये जमा किया तो एक का आठ गुना कितना हो जाएगा, आठ रुपये, है ना। तीन साल का टाइम है तो इसके ऊपर क्यूब रूट लगा दो, घनमूल लगा दो, तो इसमें जोड़ा बनेगा किसका, एक गुणित एक गुणित एक, दो दुनी चार दुनी आठ, तो यहाँ से बाहर निकलेगा दो, यहाँ से बाहर निकलेगा एक, एक रुपये से दो रुपये हो गया तो एक रुपये का ब्याज मिला। एक रुपये का ब्याज किस पर, एक पर, इंटू हंड्रेड, तो रेट जो हमारी होगी ना, रेट हमारी हो जाएगी सौ परसेंट। तो दोनों क्वेश्चन सेम फॉर्मेट के थे। अगर दो वर्ष का टाइम हो तो वर्गमूल लगाइएगा, स्क्वायर रूट, अगर तीन साल का समय हो तो क्यूब रूट मतलब घनमूल लगाइएगा, बहुत ही सिंपल सवाल हो जाएगा। तो उम्मीद है आपको दोनों सवाल समझ में आए होंगे। वीडियो को लाइक करके जरूर जाइएगा और वीडियो को अभी छोड़ना नहीं है, अभी और सवाल मैं आपको करवाऊंगा। किसी धनराशि पर दो वर्ष के लिए 10% वार्षिक दर से साधारण ब्याज तथा चक्रवृद्धि ब्याज का अंतर पैंसठ रुपये है, तो वह धनराशि मतलब कि मूलधन क्या होगा वो आपको ज्ञात करना है। तो टाइम आपको दिया है दो वर्ष और ब्याज की दर दी है दस परसेंट। साधारण ब्याज के लिए भी दस परसेंट, चक्रवृद्धि ब्याज के लिए भी दस परसेंट, टाइम है दो वर्ष। तो अगर मैं साधारण ब्याज की बात करूं, दस परसेंट आपका दर दिया है, दो वर्ष आपको समय दिया है, है ना, तो रेट कितनी बन जाएगी, दस दूनी बीस परसेंट आपकी रेट बन जाएगी। लेकिन अगर compound interest की बात करें तो चक्रवृद्धि ब्याज के लिए रेट बनेगा x plus y plus X Y upon hundred प्रतिशत, है ना। दो साल के लिए दर है तो यहाँ भी दस रखो, यहाँ भी दस रखो, तो दस प्लस दस प्लस दस गुणे दस बटे सौ, ऊपर के दो जीरो से ये कट गया, दस और दस बीस, एक एकम एक, तो आपका बन गया इक्कीस परसेंट, है ना। तो ये बन गया आपका इक्कीस परसेंट। तो चक्रवृद्धि ब्याज की दर इक्कीस परसेंट है, साधारण ब्याज की दर बीस परसेंट है। दोनों का डिफरेंस आप देख पा रहे होंगे, दोनों का डिफरेंस एक परसेंट आ रहा है। तो अब आपको फॉर्मूला याद रखना है, दस और दस बीस तो यहाँ पर भी था ना, तो दो वर्ष के लिए यानी कि आपको दो वर्ष के सी आई माइनस एस आई का जो अंतर होगा ना, वो अंतर होगा आपका एक्स वाई अपॉन हंड्रेड प्रतिशत। आपको ये आपको याद रखना है, एक्स वाई अपॉन हंड्रेड, दस गुणे दस बटे सौ तो एक आ जाएगा। तो इक्कीस परसेंट और बीस परसेंट का अंतर एक परसेंट है, तो एक परसेंट दिया है सवाल में पैंसठ, तो सौ परसेंट की अगर वैल्यू निकालें तो दो जीरो यहाँ बढ़ गए, तो दो जीरो यहाँ चिपका दो, पैंसठ सौ इस क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा। अगला क्वेश्चन अगर हम बात करें, चौथे क्वेश्चन की तरफ बढ़े, निश्चित धनराशि पर दो वर्षों के लिए पाँच प्रतिशत वार्षिक दर से चक्रवृद्धि ब्याज तीन सौ अट्ठाईस है, तो उसी धनराशि पर समान दर से तथा समान समय के लिए साधारण ब्याज कितना होगा। तो आप ये बताओ कि अगर ब्याज की दर पाँच परसेंट है, टाइम दो साल है, तो पाँच दूनी दस परसेंट आपका सिंपल इंटरेस्ट बन गया। लेकिन अगर compound interest की बात करें तो पाँच प्लस पाँच प्लस पाँच गुणित पाँच बटे सौ, ये है formula x plus y plus X Y upon hundred. तो पाँच और पाँच दस प्लस पचम पच्चीस बटे सौ। अब आपको इसको काटना नहीं है, नीचे से दो जीरो हटेगा तो दो अंक पहले दशमलव लग जाएगा, तो दस दशमलव दो पाँच परसेंट आपकी बन गई चक्रवृद्धि ब्याज की दर, ठीक है। और सवाल में चक्रवृद्धि ब्याज कितना दिया है, तीन सौ अट्ठाईस, तो दस दशमलव दो पाँच परसेंट की वैल्यू आपको दी है तीन सौ अट्ठाईस, आपको दस परसेंट निकालना है, है ना, तो वो लगभग तीन सौ बीस के अराउंड होगा। तो दस परसेंट कैसे निकलेगा, तीन सौ अट्ठाईस बटे दस दशमलव दो पाँच गुणित दस। यहाँ से दशमलव हटाओ तो दो जीरो बढ़ेंगे, दशमलव के बाद दो अंक थे, दशमलव हटा दो जीरो बढ़े, पच्चीस चौको सौ, पच्चीस एकम पच्चीस, पच्चीस चौको सौ, चालीस बार कटा। इकतालीस के इकाई का अंक एक, इसके इकाई का अंक आठ, एक अट्ठे आठ, यानी कि इकतालीस गुणित आठ करो तो आठ एकम आठ, आठ चौको बत्तीस, तीन सौ अट्ठाईस होता है, इकतालीस अट्ठे आठ चौको बत्तीस, तो तीन सौ बीस रुपये साधारण ब्याज बनेगा। और हमारा जो इस क्वेश्चन का आंसर था पैंसठ सौ है।
सोलह हज़ार रुपये की धनराशि पर बीस प्रतिशत वार्षिक दर से नौ महीने का चक्रवृद्धि ब्याज क्या होगा यदि ब्याज की दर त्रैमासिक यानी कि क्वार्टरली हो। त्रैमासिक का मतलब होता है तीन माह, है ना, क्वार्टरली त्रैमासिक मतलब तीन माह। तो आप ध्यान से देखिए, तीन माह का मतलब क्या है, अगर आपको इसको ईयरली में कन्वर्ट करना हो ना तो तीन तीन माह के चार स्लॉट आते हैं, तीन, तीन दूनी छः, तीन दर का नौ, तीन चौको बारह, चार स्लॉट आएंगे जब पूरा एक साल यानी कि बारह महीने कंप्लीट होंगे। तीन तीन महीने के चार स्लॉट आएंगे तो पूरा महीना कंप्लीट होगा। तो आपको क्या करना पड़ेगा, इसकी जो रेट है ना, रेट को आपको चार से भाग देना पड़ेगा। तो बीस में चार का भाग दोगे तो रेट बन जाएगी पाँच परसेंट, है ना। रेट को आपको चार से भाग देना होगा। अगर रेट को चार से भाग दिया है तो समय को चार से गुणा करना पड़ेगा, तो नौ चौको छत्तीस, और छत्तीस माह को हम कह सकते हैं we can say three year, बारह तिया छत्तीस, एक साल में बारह महीने होते हैं, ठीक है। अब चार का ही भाग क्यों दिया, तो तीन तीन माह के चार स्लॉट जब पूरे होते हैं तब बारह महीने होते हैं, तीन छः नौ बारह। तो रेट में चार से भाग देंगे तो टाइम में चार से गुणा करेंगे, याद रखना, रेट में चार से भाग दिया, टाइम में चार से गुणा किया। अब पाँच परसेंट की अगर अपन भिन्न की बात करें तो पाँच परसेंट की भिन्न होती है एक बटा बीस, है ना, पाँच बटे सौ करोगे तो एक बटे बीस आ जाएगा। तो इसको करने का पहला तरीका, बीस रुपये आपने जमा किए, उस पर एक रुपये का ब्याज मिला, तो बीस और एक इक्कीस, पहला साल बीस रुपये जमा किए, एक रुपये का ब्याज मिला इक्कीस, बीस रुपये जमा किए, एक रुपये का ब्याज मिला इक्कीस, तो दो दूनी चार दूनी आठ, ये बन गया आपका आठ हज़ार। और इक्कीस गुणे इक्कीस गुणे इक्कीस होता है बानवे इकसठ, कितना होता है बानवे इकसठ, ठीक है। अब चूंकि हमारा मूलधन आठ हज़ार आ गया, हमारा प्रिंसिपल आठ हज़ार आ गया, नौ हज़ार दो सौ इकसठ आ गया आपका क्या मिश्र धन, और बारह सौ इकसठ आ गया इसका कंपाउंड इंटरेस्ट चक्रवृद्धि ब्याज। नौ हज़ार दो सौ इकसठ में से आठ हज़ार घटाओगे तो इतना ब्याज मिला, जबकि मूलधन सवाल में कितना दिया है सोलह हज़ार, तो ये आठ हज़ार का डबल है तो इसका भी डबल होगा और आपको इसका भी डबल करना पड़ेगा, है ना। तो बारह सौ इकसठ का डबल करोगे तो बारह सौ इकसठ गुणे दो, इकसठ दूनी एक सौ बाईस की बाईस हासिल एक, बारह दूनी चौबीस और एक पच्चीस, पच्चीस सौ बाईस मतलब इसका आंसर बी ऑप्शन इसका आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, आठ हज़ार रुपये की धनराशि पर दो वर्ष चार माह का पंद्रह परसेंट वार्षिक ब्याज दर से चक्रवृद्धि ब्याज कितना होगा। तो मूलधन आपका आठ हज़ार रुपये है, ध्यान से सुनिएगा। अभी मैं दो वर्ष चार माह की जगह पूरे तीन साल का तीन वर्ष का ब्याज निकालूंगा, ठीक है। तो आठ हज़ार का ये हो गया पहले वर्ष का, ये आठ हज़ार का ये हो गया दूसरे वर्ष का, और ये आठ हज़ार का हो गया तीसरे वर्ष का। तो आठ हज़ार का आपको पंद्रह परसेंट कैलकुलेट करना है, तो आठ हज़ार का पंद्रह परसेंट कितना होगा, पंद्रह अट्ठे एक सौ बीस, बारह, बारह सौ आ जाएगा। पंद्रह अट्ठे एक सौ बीस, यहाँ पर भी बारह सौ आ गया, पंद्रह अट्ठे एक सौ बीस, यहाँ पर भी बारह सौ आ गया, है ना। ये ये ब्याज डायरेक्ट मूलधन पर मिला है, तो मूलधन पर मिलने वाले ब्याज को साधारण ब्याज कहते हैं। अब दूसरे वर्ष के पहले, दूसरे वर्ष के पहले एक ब्याज मिला है तो बारह सौ का फिर पंद्रह परसेंट निकालोगे तो पंद्रह ही बारह एक सौ अस्सी, है ना।
तीसरे वर्ष के पहले एक दो तीन ब्याज मिले हैं, तो बारह सौ का पंद्रह परसेंट एक सौ अस्सी, इस वाले बारह सौ का पंद्रह परसेंट एक सौ अस्सी और एक सौ अस्सी का पंद्रह परसेंट निकालोगे तो अठारह और नौ सत्ताईस आ जाएगा। ठीक है, आप कैलकुलेट कर लेना, परसेंटेज तो आई थिंक आप निकाल निकाल लेते होंगे। तो वो कह रहा है कि तो दो साल का तो पूरा ब्याज कितना बन गया, दो साल का ब्याज बन गया आपका चौबीस सौ रुपये, है ना। अब ये ब्याज टोटल कितना है, बारह सौ, एक सौ अस्सी, एक सौ अस्सी, तीन सौ साठ, तो ये हो गया आपका तीन सौ साठ में सत्ताईस जोड़ो, सत्तर अस्सी तीन सौ सतासी, तो ये हो गया टोटल पंद्रह सौ सतासी रुपये का ब्याज बन, बना है ना। इसको आप जोड़ सकते हो तो टोटल पंद्रह सौ, एक सौ अस्सी, एक सौ अस्सी हो गया कितना, तीन सौ साठ, तीन सौ साठ में अस्सी जोड़ा, सत्तर अस्सी तीन सौ सतासी, तीन सौ सतासी में बारह सौ जोड़ा, तो पूरे तीसरे वर्ष का पंद्रह सौ सतासी आ गया। लेकिन मुझे पंद्रह सौ सतासी रुपये कितने महीने का है, बारह महीने का चाहिए, कितने महीने का, चार महीने का। तो पूरे तीसरे साल का पूरा कैलकुलेट नहीं करेंगे, पंद्रह सौ सतासी बटे बारह एक महीने का गुणे चार, चार एकम चार, चार तीन बारह, तीन पाँच पंद्रह, है ना, तीन दूनी छः, तीन आम सत्ताईस, पाँच सौ उनतीस रुपये आ गया। तो आपका बन गया बारह सौ, बारह सौ, चौबीस सौ, सॉरी मैंने ये छोड़ दिया था, ये टोटल दो साल का होगा। तो ये हो गया आपका चौ पच्चीस सौ अस्सी, है ना, और उसके बाद पाँच सौ उनतीस, इसको आप जोड़ दो तो नौ आठ दो दस का जीरो, पाँच पाँच दस और ग्यारह की एक हासिल एक, दो और एक तीन, इकतीस सौ नौ। तो इस क्वेश्चन का आंसर कितना आएगा, इकतीस सौ नौ। तो उम्मीद है आपको समझ में आ रहा होगा, कहीं पर भी डाउट है तो कमेंट करके पूछेगा, मैं समझाने की कोशिश करूंगा, या वीडियो को दो तीन बार सुन लीजिएगा, डेफिनेटली आपको समझ में आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर सात क्या कहता है, छः हज़ार रुपये की धनराशि तीन वर्षों के लिए पाँच प्रतिशत वार्षिक दर से जमा की जाती है, तीन वर्षों तथा दो वर्षों के ब्याज का अंतर क्या होगा, है ना। तो ध्यान से देखिएगा, छः हज़ार रुपये आपने बैंक में जमा किए, पहले तो तीन वर्ष का ब्याज निकालो, पहला वर्ष, दूसरा वर्ष और तीसरा वर्ष, ठीक है। ब्याज की दर कितनी है, पाँच परसेंट, तो छः हज़ार का पाँच परसेंट तो साठ पंचे तीन सौ, तीन सौ रुपये यहाँ मिला, छः हज़ार का पाँच परसेंट तीन सौ रुपये यहाँ मिला, छः हज़ार का पाँच परसेंट तीन सौ रुपये हमें यहाँ मिला, ठीक है। अब बताओ दूसरे वर्ष के पहले कितने ब्याज मिले हैं, एक ब्याज मिले हैं, तो तीन सौ का पाँच परसेंट निकालोगे तो पंद्रह आ जाएगा, तीन सौ का पाँच परसेंट पंद्रह। तीसरे वर्ष के पहले कितने ब्याज मिले, एक दो तीन, तो तीन सौ का पाँच परसेंट पंद्रह, तीन सौ का पाँच परसेंट पंद्रह और पंद्रह का पाँच परसेंट कितना होगा, जीरो पॉइंट सेवन फाइव। अब वो कह रहा है कि तीन वर्षों के तथा दो वर्षों के ब्याज का अंतर बताओ, तो तीन सौ, छः सौ, नौ सौ, पंद्रह तीन पैंतालीस दशमलव पचहत्तर, नौ सौ पैंतालीस दशमलव पचहत्तर तीन साल का बन गया, उसमें से दो साल का बना तीन सौ, तीन सौ, छः सौ पंद्रह, छः सौ पंद्रह। तो इसमें से आप माइनस करोगे ना तो आ जाएगा पाँच में से पाँच गया जीरो, चार में से एक गया तीन, नौ में से छः गया तीन, तीन सौ तीस दशमलव पचहत्तर, जो कि आपका थर्ड ऑप्शन है।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, किसी निश्चित धनराशि पर पाँच प्रतिशत वार्षिक दर से तीन वर्ष के सीआई और एसआई का अंतर इतना है पंद्रह दशमलव दो पाँच, धनराशि बताइए। तो पाँच परसेंट की जो भिन्न होती है ना वो होती है एक बटे बीस, ठीक है। टाइम आपको दिया है थ्री ईयर्स, तो आपको करना क्या होगा, इस बीस के ऊपर, ये जो एक बटे बीस का जो बीस है इसके ऊपर तीन की घात लगा दो, तो बीस का घन हो गया आठ हज़ार, और आठ हज़ार को हमने मान लिया कि प्रिंसिपल है ना। अब यहाँ पर तीन साल की बात हो रही है, तो पहला साल, दूसरा साल और तीसरा साल। आठ हज़ार का पाँच परसेंट निकालो, एक बटे बीस निकालो, तो आठ हज़ार का पाँच परसेंट कितना होगा, अस्सी पंचे चार सौ, यहाँ पर भी चार सौ, यहाँ पर भी चार सौ। अब दूसरे वर्ष के पहले कितने ब्याज मिले हैं, एक ब्याज मिला है ये वाला, तो चार सौ का पाँच परसेंट हो जाएगा आपका बीस। तीसरे वर्ष के पहले एक दो तीन, तो चार सौ का पाँच परसेंट बीस, इस चार सौ का पाँच परसेंट बीस और बीस का पाँच परसेंट हो जाएगा आपका एक, है ना। तो तीन वर्ष के सी आई और एस आई का अंतर, तीन वर्ष का टोटल चक्रवृद्धि ब्याज कितना बनेगा, चार सौ, आठ सौ, बारह सौ, बीस तीस साठ और एक इकसठ, बारह सौ इकसठ, ठीक है। और तीन साल का साधारण ब्याज कितना बनेगा, बारह सौ, तो इसका डिफरेंस कितना आ गया, इकसठ रुपये, ठीक है। ये जो एक्स्ट्रा ब्याज मिल रहा है ना ये वाला, यही तो डिफरेंस है इकसठ रुपये, जबकि सवाल में इकसठ नहीं दिया, सवाल में दिया है पंद्रह दशमलव दो पाँच। तो एक भाग की वैल्यू कैसे निकलेगी, पंद्रह दशमलव दो पाँच बटे इकसठ, दशमलव हटेगा तो नीचे कितने जीरो आ गए, दो जीरो आ गए। अब देखो पंद्रह सौ पच्चीस का चार गुना, पंद्रह सौ चौको छः हज़ार, पच्चीस चौको सौ, तो पंद्रह पच्चीस हम और ये चार बार कटा, एक भाग की वैल्यू एक बटे चार आ गई। तो हमने मूलधन को कितना माना था, आठ हज़ार, तो आप ध्यान से देखो आठ हज़ार गुणित एक बटे चार, तो चार एकम चार, चार दूनी आठ, दो हज़ार आ गया, तो इसका आंसर दो हज़ार है। तो उम्मीद है आपको क्लास बढ़िया लगी होगी। अगर क्लास बढ़िया लगी है तो दूसरे लोगों तक शेयर करिए, चैनल पे नए व्यूअर्स हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए। आप लोग अपना सपोर्ट इसी तरह से बनाए रखिए। Thank you so much. नमस्कार, जय हिंद।